नमस्कार आप देख रहे हैं वीके नियूज, मैं हूँ दिवाकर विक्रम सिंग। भारत के दोस्त ब्लादिमीर पुतिन ने एक बार फिर युवेनस्सी में भारत के सदस्ता के लिए जोरदार वकालत की है और समर्थन किया है उन देशों का जो भारत को युवेनस्सी में स्थाई सदस्त बनाये जाने का पूरी तरीके से समर्थन करते हैं और उसके लिए प्ष्चिम के वकालत कर क्यों रहे हैं क्योंकि जिस तरीके से पश्चमी देश भारत की ताकत को देख करके सामने आने पर तो भारत का समर्थन करते हैं लेकिन पीछे से राजनीती करते हैं इसका पुर्जोर विरोध किया है और इस सड्यंत का परदाफास भी ब्लादिमीर प करते हैं यह पश्चमी देशों का दोतरफा राजनीत करने का तरीका है और इसके जरीए वो एशिया के कई देशों को प्रभावित करते रहते हैं यहां तक कि अरब देशों के खिलाब एक माहौल बनाये जाने की कोशिश भी पश्चमी देशों के शड्यंत के और उसकी मु में भारत की सदस्ता इसलिए होनी चाहिए क्योंकि भारत एक ताकतवर देश है एक सो चालिस करोन से अधिक के जनसंख्या वाला देश है जो विकास सील और विक्सित देशों के बीच के एक बड़ी कड़ी है तथा दुनिया के तमाम शांति के संदर्म में जितने भी मुद रहता है ब्लादमीर पुतिन ने दूसरा कारण बताया कि भारत अपने निर्णे विदेश के संबंध में खुद लेता है इसमें किसी भी दबाव को वो स्विकार नहीं करता पश्चिम के देशों ने भारत के साथ दोस्ती निभाने के लिए जो शर्ते रखी भारत ने उनक तो राह भारत में अपनाई है और जिस राह पर आगे बढ़ रहा है आने वाले समय में एक ताकतवर देश के रूप में भारत उभरेगा और इसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियां और उनकी दूर दर्शिता माफ करिएगा दूर दर्शिता बहुत काम अशांत की इस्थिती पैदा हुई है एक बार फिर ब्लादमीर पुतिन ने जी ट्वंटी समयलन में भारत की कोशिसों के बाद जो फांडिंग्स हुई है जो प्राप्तियां हुई है जी ट्वंटी के जो घोशना पत्र हुए आये सार्विनिक हुए हैं उसको लेकर के भी बड़ा ब्यान फिर दिया है कि जी ट्वंटी में भारत की कोशिसों के कारण बहुत बड़ी घोशना हुई है और पश्मी देशों की कई सदंत काड़ी नीतियों पर पूरी तरीके से लगाम कसा जा सका है ये बात भी ब्लादमीर पुतिन ने कहा है अब हम आपको कि एनसी की जी सदस्ता है वो भारत के लिए जरूरी क्यों है व्लादमीर पुतिन ने अगर कहा है तो इसके माइनी क्या है सबसे बड़ी बात कि आप जानते हैं कि संयुक्त रास सुरक्षा परिसद ये गठन होने के बाद से पांच स्थाई सदस्ते हैं जिसमें हमारा पड कि अगरिस्तान की आतंकी गत्विधियां होती हैं किसी आतंकी पर ग्लोबल टेर्रिस्ट का एक ठपा लगा कर उस पर बैन लगाने की कोशिश कर किया जाता है तो चीन उस पर वीटो लगाता है इन सभी कोशिशों को और इस तरह के सढ़न पर लगाम कसने के लिए भारत को का स्थाइस सदे से बनाया चाहिए क्योंकि भारत इसके लिए जितने भी जरूरी मानक और अहरताइं है उसको बहुत पहले प्राप Us कर चुका है लेकिन इवनेस्टी में भारत को स्थाइस सदे से बनाया जाना का विरोत खुले तार पर चीन तो करता ही है लेकिन जो पर भारत के UNSC की सदस्ता के लिए जो प्रयास किया जा रहे हैं उसका पुर्जोर समर्थन करता है। रूस भी UNSC का स्थाई सदस्य है, अमेरिका है, चीन है, प्रांस है, ब्रिटन है, आपको पता ही होगा। अब भारत इसकी मांग भी करता रहा है क्योंकि मल्टी पोलर सिस्टम में और UNSC में UN की का जो एक पुनरगठन होना चाहिए, जिसकी जरूरत पुरी दुनिया महसूस कर रही है, विसेश करके विकास सील देश अब UNSC को एक्सपैंड किया जाए, उसको बढ़ाया जाए, ये मा पर वो बात तो भारत के सामने हां में हां मिलाते हुए कहते हैं कि भारत को UNSC का अस्थाई सदिस्य बनाया जाना चाहिए, लेकिन नहीं बनाया जा रहा है, कारण ये है कि कुछ ऐसे देश हैं, जिसमें चीन सबसे प्रमूख है, वो वीटो लगाता है इंडिरेक्ट, और इ दुनिया के कई प्रमुख मुद्दों को जो शांती के लिए खत्रा बन रहे थे, भारत ने उसको साल्व करने के लिए, उसका सलूसन ढूरने के लिए अथक प्रयास किया और उन प्रयासों से शांती कायम हो सकी, और इन सब का हवाला व्लादिमीर पुतिन ने दिया है, परमार युद्ध के मुहाने पर खड़ी है, उसमें रूस और यूक्रेन को एक तरह से रोकने की कोशिश की है, और दोनों के साथ वित्रवत व्योहार रखते हुए, कुटिनीत के सहारे, बाचीत के सहारे, युद्ध को खत्म करने की कवायत की है, उसके भी प्रसंसा ब्ला पादमीर पुतिन और उनका देश रूस भारत का दसकों से सहयोगी है, और दोनों के संबंद इस कदर प्रगाण और मजबूत हुए हैं, कि तमाम प्रयासों के बावजूद भी कोई इसे तोर नहीं सका, चीन इस समय युक्रेन युद्ध के कारण रूस से ज़्यादा नज पुशिस करता है जब रूस और चीन और भारत के संबंदों की बात होती है, तो रूस दो टूब कह देता है कि भारत उसका स्थाई और परवानेंट मित्र है और रणनीतिक सहयोगी भी है, क्योंकि रक्षा से लेकर के स्पैस टेक्नोलोजी में भारत और रूस एक साथ मिलक करके काम करते हैं और कोई भी मिशन आगे बढ़ाने के लिए उत्पादन से लेकर के उसको जमीन पर उतारने तक साथ साथ टेक्नालोजी के अस्तर पर एक दूसरे से आदान-प्रदान करने की इस्तिती भी बनाते हैं तो कुल मिलाकर के स्थाई सदस्ता की पुर्जोर वकालत की है और जब ये बात चीन ने कही है तो रूस माफ करिएगा रूस ने कही है और पुतिन ने अपना पूरा दृष्टोर प्रस्तुत किया है तो ये चीन को अच्छी नहीं लगी हलाकि चीन की कोई आधिकारिक प्रत् पुतिन ये जानते हैं कि आने वाले समय में अगर पश्चमी देशों पर कोई रुकावट या उन्हें रोकने की कोई कोशिश उसकी जरूरत होगी तो भारत के अत्रिक्ट और कोई देश उनका साथ ही होने वाला नहीं है ये अभी तक रूस यूक्रेन युद में जब जब उनाइटर नेशन सेकर्टी काउंसल में भारत को स्थाई सदस्य बनाया जाए क्या भारत को स्थाई सदस्ता मिलेगी क्या पुतिन की मुहिम कामयाब होगी आप इस पर अपनी प्रत्क्रिया जरूर दीजे फिलाल मुझे दीजे जाधत देखते रहे है वीके नूज क्योंक नमस्का